जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका स्लीपी क्लासेस के यूट्यूब चैनल पे। उम्मीद करता हूं आप सब बहुत बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों आज है 15th मार्च। दोस्तों आज के दिन हम डिस्कस करेंगे तीन इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स the Hindu और इंडियन एक्सप्रेस में से। तो काफी समय से एडिटोरियल्स नहीं ढंग के आ रहे थे दोनों न्यूज़पेपर्स में because elections की कवरेज चल रही थी। तो आज कुछ तीन आर्टिकल्स आए हैं। तीनों के तीनों अगर आर्टिकल्स की मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं वो यूक्रेन रशिया की लड़ाई को लेकर ही संबंधित है। अब उसको लेकर हमने ऑलरेडी बहुत चर्चा करी भी है पहले, लेकिन एक सेंट्रल बात जो इन तीनों एडिटोरियल्स में सामने आ रही है कि इंडिया के लिए क्या मैसेज है, इस लड़ाई से इंडिया को क्या सबक मिल सकते हैं सीखने के लिए। तो ये सब बातें हम इन तीनों एडिटोरियल्स में डिस्कस करेंगे। तो अगर टॉपिक वाइज मैं बताऊं तो दो एडिटोरियल जो हैं वो हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस यानी जीएस टू से पर्टिनेंट है, और एक आर्टिकल जो है वो भी रशिया यूक्रेन की लड़ाई से ही कंटेक्स्ट में आता है, लेकिन जो टॉपिक बनता है इसमें वो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग का बनता है, जो कि आपके जीएस थ्री का कॉम्पोनेंट है। तो दोनों दोस्तों अगर मैं आर्टिकल की बात करूं तो अगर मैं क्वेश्चंस की बात करूं तो मैंने जैसे आपको मैंने बताया था कि सिलेक्टिव एडिटोरियल्स के लिए क्वेश्चंस रख रहे हैं because बहुत सारे बच्चे I am assuming कि अभी प्रीलिम्स आ रहे हैं तो शायद अभी वो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस अभी रेगुलरली नहीं कर पाएंगे। तो इस करके मैंने जो पहला आर्टिकल है और जो तीसरा आर्टिकल है इन दोनों के एंड में क्वेश्चंस रखा हुआ है। अगर आपको टाइम लगे तो you are more than welcome to attempt it. Having said that, अपनी आज की चर्चा शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जस्ट एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको देना चाहते हैं। तो अगर आपको इसके बारे में नहीं पता दोस्तों, हमने कुछ नए कोर्सेज शुरू करे हैं 2023 के जो बैचेस के लिए। तो अगर एसे राइटिंग के रिगार्डिंग अगर आपकी जानकारी लेना चाहते हैं तो बहुत एक कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है एसे राइटिंग का। तो अगर आपको इसके बारे में कोई जानकारी लेनी है, अगर आपने इसमें एनरोल होना है तो आप ये दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं या वेबसाइट पर विजिट करके इसके बारे और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। चलिए तो दोस्तों आज की अपनी डिस्कशन शुरू करते हैं। पहला आर्टिकल सुहासिनी हैदर ने लिखा है, fragmenting world order United Nations. अब बात यह हो रही है कि रशिया यूक्रेन की लड़ाई को तीन हफ्ते होने को आ गए हैं। अब यूएन कहां पे है, यूएनएससी कहां पे है, यूएन को स्टैब्लिश किस पर्पस के लिए किया गया था? देखिए जो पर्पस था यूएन को स्टैब्लिश करने का वर्ल्ड वॉर टू के बाद कि भी अमन शांति बनी रहे, ग्लोबल पीस और ऑर्डर बने रहे, लेकिन ट्वेंटी सेंचुरी में कितनी लड़ाइयां हुई, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बहुत मेजर लड़ाई अभी हमारे सामने देखने को हमको मिल रही है। हर एक लड़ाई के बाद कुछ ना कुछ देखिए जियोपॉलिटिकल ट्रेंड्स बदलते हैं, चाहे वर्ल्ड वॉर वन था, चाहे वर्ल्ड वॉर टू था, चाहे वो डिसइंटीग्रेशन ऑफ द बर्लिन, चाहे डिसइंटीग्रेशन ऑफ द यूएसएसआर था, fall of the Berlin Wall था। अब आज के टाइम पे इक्कीसवीं सदी में ये एक बहुत बड़ा इंसिडेंट है जो हमारे सामने अनफोल्ड हो रहा है। तो यूएन क्या कर रहा है, यूएनएससी क्या कर रहा है, ठीक है, क्या ये जो क्राइसिस हमारे सामने अनफोल्ड हो रहा है क्या ये दर्शाता है यूनाइटेड नेशंस और यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल की इनइफेक्टिवनेस का? तो क्या फर्क रह गया? आज से 20 साल पहले <clears throat> जॉर्ज बुश ने इराक के ऊपर इन्वेड किया था ये कह के कि भाई इराक में वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है। तो चलो सद्दाम हुसैन को मारा, इराक में इन्वेड किया, कोई वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन तो नहीं मिले। आज 2022 में अगर व्लादिमीर पुतिन वो काम कर रहे हैं तो व्लादिमीर पुतिन और जॉर्ज बुश में क्या फर्क रह गया? तो इतनी बड़ी बड़ी ताकतें, ये देखिए ये जो कंट्रीज हैं ये यूएनएससी का भी मेंबर हैं, ठीक है। अब रशिया है, यूके है, यूएसए है, ठीक है। अब ये इतनी बड़ी बड़ी ताकतें अगर यूएनएससी के मेंबर्स हैं तो ये क्या कर क्या रहे हैं, इस क्राइसिस को डिप्लोमेटिकली रिजॉल्व क्यों नहीं कर रहे हैं? हमारे सामने इमेजेस आती रहती हैं न्यूज़पेपर्स में, टीवी चैनल्स पे, कितने लाखों इनोसेंट लोग मारे जा रहे हैं, कितने सारा रिफ्यूजी एक्सोडस हो रहा है। आज न्यूज़ में ये भी बात आई थी कि लगभग 2.8, लगभग 3 मिलियन जो सिटीजन्स हैं यूक्रेन के, they have fled from Ukraine and they are travelling to other parts of Europe. तो ये एक बहुत बड़ा रिफ्यूजी क्राइसिस देखने को मिलेगा, राइट। इस तरह का रिफ्यूजी क्राइसिस हमको सीरिया के सिविल वॉर के टाइम पे भी देखने को मिला था, आज से कुछ 6-7 साल पहले। अब अगर हम बात करें relevance of P five countries की, तो बहुत बार ये बात हो चुकी है यूएन रिफॉर्म्स को लेके, यूएनएससी रिफॉर्म्स को लेके। आफ्टर ऑल कब तक पांच ही देश यूएनएससी के मेंबर्स बने रहेंगे, और <clears throat> ये पांच देशों ने किया क्या है, इतनी सारी लड़ाइयां हुई हैं, ठीक है। अब देखिए, अब जब रशिया के जो इन्वॉय थे, जब वो यूनाइटेड नेशंस को, यूनाइटेड नेशंस के सेशन को प्रिसाइड कर रहे थे, जब ये यूक्रेन की लड़ाई को लेके वहां पे चिंता जताई जा रही थी, वहां पे जब इसके ऊपर डिस्कशन हो रही थी, जब रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाने की बात करी जा रही थी, जब रशिया के अग्रेशन को कंडेम करने की बात करी जा रही थी, ठीक उसी समय जब ये सेशन चल रहा था, उसी समय व्लादिमीर पुतिन ने अपनी मिलिट्री को ऑर्डर दिए कि भाई आप जाके यूक्रेन पे इन्वेड करिए, मिलिट्री ऑपरेशंस लॉन्च करिए। अब ये क्या दर्शाता है? Doesn't this reflect very poor of the P5 member, ये जो हमारा जो यूएनएससी जो ब्लॉक है जिसमें यूएसए, यूके, रशिया, चाइना और फ्रांस है, doesn't it reflect the incapability, the inefficiency of the UNSC? ठीक है, अब जरूरत क्या है? जरूरत है कि भाई आप पांच देश हो, आप बहुत ताकतवर देश हो, आपने इतने सालों से ग्लोबल अफेयर्स में आपने डोमिनेंस बना के रखा हुआ है, तो इस क्राइसिस को रिजॉल्व करिए जो ग्लोबल ऑर्डर अभी डीस्टेबलाइज हो रहा है। क्योंकि देखिए बहुत सारे जाने माने जो ऑथर हैं, बहुत सारे जाने माने जो कॉलमनिस्ट हैं, वो ये कह रहे हैं कि 1991 के बाद डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर के बाद ये सबसे बड़ा एक जियोपॉलिटिकल इवेंट हो रहा है which can destabilise the existing global world order. तो उसको स्टेबलाइज करने की कोशिश क्यों नहीं करी जा रही है, डिप्लोमेटिकली इसको रिजॉल्व करने की कोशिश क्यों नहीं करी जा रही है? बातें तो बहुत बड़ी बड़ी पहले कर रहे थे, जो बाइडन भी कह रहे थे कि हाँ हम यूक्रेन की हेल्प करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, सिर्फ सैंक्शन लगा देने से बात नहीं बनने वाली है। अब अगर न्यूक्लियर सेफगार्ड्स की अगर हम बात करें तो देखिए बहुत दुख की बात है कि रशिया, अगर हम चर्नोबिल की बात करें या ज़ापोरिजिया की बात करें तो दो बहुत फेमस सिटीज़ हैं यूक्रेन की जहां पे न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं। ज़ापोरिजिया की बात करें, ज़ापोरिजिया लार्जेस्ट न्यूक्लियर प्लांट है। यूरोपियन यूनियन, अगर हम यूरोपियन यूनियन की बात करें that is the largest nuclear plant. अब अगर यूक्रेन की भी अगर हम बात करें तो I am sure आपने वो हॉटस्टार पे सीरीज भी देखी होगी चेरनोबिल, अगर नहीं देखी तो उसको जरूर देखना। तो 1986 में एक बहुत एक बड़ा डिजास्टर हुआ था, चेरनोबिल न्यूक्लियर डिजास्टर हुआ था, जिसका जो इंपैक्ट था यूक्रेन के लोगों के ऊपर बहुत मैसिव था। अब रशिया आज के टाइम पे अग्रेशन दिखा रहा है, ठीक है, बॉम्बिंग कर रहा है, न्यूक्लियर फैसिलिटीज को अटैक कर रहा है। क्या ये सब अच्छी बात है? क्या ये सब शोभा देता है रशिया को? ठीक है, अब देखिए यूएस के डेटोनेशन के बाद जब हिरोशिमा नागासाकी पे अमेरिका ने जब न्यूक्लियर बॉम्ब फेंके थे, उसके बाद एक ऑर्गेनाइजेशन बनाएगी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी 1956 में। अब इतनी बड़ी एजेंसीज का फायदा क्या है? इतनी बड़ी बड़ी एजेंसीज हैं, इतनी बड़ी बड़ी बातें हैं, इतनी ज़्यादा आइडियलिस्टिक विजन है, इतनी डिटेल्ड चीज़ों में वहाँ पे चार्टर में बातें लिखी गई होती हैं, लेकिन उसको फिर अपहोल्ड क्यों नहीं किया जा रहा?
ठीक है, so the world must also consider the cost to the nuclear non proliferation regimes credibility. ठीक है, तो ये जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं इसकी यहाँ पे देखिए बहुत जरूरी है इस चीज को सेफगार्ड करना, बिकॉज देखिए न्यूक्लियर फैसिलिटीज पे अटैक करने के जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं सोसाइटी के ऊपर, लोगों के ऊपर, जो रेडिएशन एमिट होगा that can be very massive. Role of non state actors की अगर हम बात करें, देखिए अगर हम नॉन स्टेट एक्टर्स की बात करें, जब से वॉर ऑन टेररिज्म लॉन्च किया गया था, जब ट्विन टावर अटैक्स हुए थे टू, अ, 2001 में, 11 सितंबर 2001 में, उसके बाद नॉन स्टेट एक्टर्स को लेके बहुत ज्यादा बात करी गई थी। ठीक है, कि कैसे देखिए दो देशों के बीच में लड़ाई हो रही है, मिलिट्री के बीच में जो कन्वेंशनल वॉरफेयर है चलो वो एक तरफ है, लेकिन नॉन कन्वेंशनल वॉरफेयर में जो ये तौर तरीके आ जाते हैं कि use of non state actors, for example non state actors में जैसे कि पाकिस्तान की आदत है जैश ए मोहम्मद, अ, लश्कर ए तैयबा के लोगों को यूज करना इंडिया को हार्म पहुंचाने के लिए। तो ये देखिए बहुत एक इंटरेस्टिंग बात हमारे सामने देखने को मिल रही है कि दोनों तरफ से, यूक्रेन की तरफ से भी रशिया की तरफ से भी नॉन स्टेट एक्टर्स को यूटिलाइज किया जा रहा है। अब रशिया क्या कहता है? रशिया कहता है कि जो ईस्टर्न यूक्रेन में जो हमारे भाई रहते हैं, यानी कि जो व्लादिमीर पुतिन कह रहा है कि जो मेरे भाई ईस्टर्न यूक्रेन में रहते हैं, डॉनबस रीजन में रहते हैं, वो प्रो रशियन है, वो एंटी यूक्रेनियंस है। ठीक है, तो अब व्लादिमीर पुतिन की फोर्सेस उनको भी मोबिलाइज करी कि कैसे वो यूक्रेनियन आर्मी के ऊपर, यूक्रेनियन पुलिस के ऊपर, यूक्रेनियन लोगों के ऊपर हार्म कर सकते हैं। और अगर हम ज़ेलेंस्की की बात माने तो ज़ेलेंस्की खुले आम लोगों को इन्वाइट कर रहे हैं पोलैंड से, यूके से, जर्मनी से कि आप आइए, आप जो भी फॉरेन फाइटर्स हैं, you are all more than welcome in my country. ठीक है, और आप रशियन, रशियन आर्मी के साथ, रशियन लोगों के साथ लड़िए। देखिए अब यहां पे एक बात समझनी जरूरी है कि अगर लड़ाई दो देशों के बीच में हो रही है तो वो दो देशों के बीच में रहे, उनकी आर्मीज के बीच में रहे। नॉन स्टेट एक्टर्स को यूज करना, लोगों को भड़काना, सिविल सोसाइटीज लोगों को यूज करना, वो बात सही नहीं है। तो ये उम्मीद करी जा रही है कि जो सारे देश हैं, ठीक है, अब देखिए अब, अ, यूएसए है, यूके है, जर्मनी है, बहुत पढ़े लिखे देश हैं, ठीक है, बहुत बड़े-बड़े देश हैं, इंक्लूडिंग अगर इंडिया की भी बात करें तो इन सब देशों को ये सोचना चाहिए कि कैसे कोशिश की जा सकती है कि नॉन स्टेट एक्टर्स का यूटिलाइजेशन इस पूरे क्राइसिस में ना किया जाए। ठीक है, इकोनॉमिक एक्शंस की अगर हम बात करें तो देखिए ये जो इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाने की बात यूके कर रहा है, यूएसए कर रहा है, और अमेरिका ने जो बाइडेन ने तो काफी प्रेशराइज भी किया जर्मनी को, इटली को, ऑस्ट्रिया को कि कैसे वो अपना जो ट्रेड है, खास करके जो गैस इंपोर्ट कराते हैं रशिया से using the Nord Stream 2 pipeline, कि कैसे उस पर सैंक्शन लगाई जा सके, कैसे जर्मनी की जो डिपेंडेंसी है रशिया के ऊपर कम हो सके। ठीक है, लेकिन ये जो कल्चर है कि भाई रशिया में मैकडोनल्ड्स बंद कर देना, मास्टर कार्ड ट्रांजैक्शन के ऊपर बैन लगा देना, वीजा कार्ड ट्रांजैक्शन के ऊपर बैन लगा देना, अब ये दो सैंक्शंस आप लगाएंगे, अमेरिका लगाएगा, तीन सैंक्शंस रशिया लगा देगा, तो ये कब तक चलता रहेगा? ठीक है, सवाल ये है कि क्या ये एफिशिएंट तरीका है? देखिए शॉर्ट टर्म, मैं ये बात पहले भी कह चुका हूं कि शॉर्ट टर्म लॉसेज है रशिया के लिए कि लॉन्ग टर्म लॉसेज है, बात वो मैटर नहीं करती, लेकिन यूक्रेन में लोग मारे जा रहे हैं, राइट। तो यूक्रेन के लोगों को राहत नहीं मिलने वाली अगर हम जितने मर्जी सैंक्शंस लगा दें, चाहे जितना मर्जी आप रशिया से इंपोर्ट करना बंद कर देंगे गैस को, कोल को, ऑयल को, क्या ये क्राइसिस रिजॉल्व होने वाला है? सवाल वो खड़ा उठता है।
New Delhi needs to ponder. तो यहाँ पे दिल्ली के लिए, इंडिया के लिए सोचने के लिए क्या बात है, ठीक है। अब देखिए जो तीन हफ्ते जो पिछले निकले हैं रशिया यूक्रेन के क्राइसिस के चलते ना, अब इसे बहुत सारी नई बातें सामने आई हैं, राइट। अब क्या हम ये भी सोच सकते हैं दैट, देखिए हमने बात करी ना कि कोई भी लड़ाई होती है इस, इस, अ, स्केल पे, अ, इस स्टेज पे, ठीक है, हम world war one, world war two हम सबने पढ़ी है वर्ल्ड वॉर्स के बारे। अगर हम डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर की बात करें, एंड ऑफ कोल्ड वॉर की बात करें, so that had geopolitical ramifications and also geopolitical ramifications also lead to geo economic ramifications. Now are we ushering towards an era of deglobalization? ठीक है, अब ये सैंक्शंस लगाने का कल्चर है कि भाई जो अगर अमेरिका बोले कि जो मेरे दोस्त हैं वो रशिया के साथ इंपोर्ट नहीं करेंगे, रशिया के साथ ट्रेड नहीं करेंगे, वो मेरे दोस्तों के साथ ट्रेड करेंगे, ठीक है। अब इंडिया के अगर रिस्पॉन्स की बात करें तो सी राजा मोहन ने बहुत बार पहले भी कहा है कि हमने अपनी जियोपॉलिटिकल वल्नरेबिलिटी शो करी है। अब इंडिया <clears throat> में ऑब्वियसली हम ये बात पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि India being the land of Gandhi, Buddha, Akbar, Ashoka, तो हम पीस लविंग लोग हैं, ठीक है, हम अपनी सॉफ्ट पावर को, सॉफ्ट डिप्लोमेसी को यूज करते हैं, लेकिन कब तक? ये जो अभी हमने स्टैंड लिया है, हमने रशिया के अग्रेशन को हमने नहीं बोला, हमने चलो हमने बोला कि हम रशिया के अगेंस्ट नहीं, हमने अपनी चुप्पी बनाई रखी, हमने अब्सटेन किया। ये कब तक है? ये जो स्ट्रैटेजी है हमारी, ये जो हमारी वल्नरेबिलिटी है, क्या ये लॉन्ग टर्म हमको बेनिफिट दे सकेगी? अब ये जो एक्शंस हैं, <clears throat> यानी कि जो हमारी डिजायर है कि हम चुप रहें, अमेरिका कुछ करे रशिया कुछ करे नहीं, हमने रशिया के साथ नहीं अपना रिलेशन खराब करना, अमेरिका के साथ अपना रिलेशन नहीं खराब करना, कब तक ये करते रहेंगे, कब तक अपनी वल्नरेबिलिटी दिखाते रहेंगे? तो ये सब बातें शॉर्ट टर्म के लिए तो ठीक है बेनिफिशियल होंगी, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए सही बात नहीं है। तो बहुत जरूरी है कि अगर हम इंडिया की बात करें, ठीक है, अगर देखिए अगर इंडिया सच में अगर अपना आपको सुपर पावर कहलाना चाहता है, अगर twenty first century Indian century सच में अगर होगी, तो बहुत जरूरी है कि देखिए वो देश यहाँ पे, वो देश कमेंडेबल होंगे, देखने लायक होंगे, जो कि कोशिश करेंगे कि ग्लोबल ऑर्डर को कैसे री इन्वेंट किया जा सकता है, कैसे स्टेबिलिटी लेके आई जा सकती है। तो यहाँ पे हिम्मत दिखाने की जरूरत है, यहाँ पे करेज दिखाने की जरूरत है। तो इंडिया के पास ये मौका है इन सब अपनी जियोपॉलिटिकल डिफिकल्टी से, जियोपॉलिटिकल वल्नरेबिलिटी से साइड पे होके एक स्टैंड लेने का, for humanity, for peace. Question क्या बनता है? The crisis unfolding in Ukraine is also witnessing another crisis of a crumbling global order led by United Nations. क्या आप इस बात से सहमत हैं? अगर हैं तो इसको डेढ़ सौ शब्दों में आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए अगला article again written by the great C Raja Mohan, the great geopolitical reset, ये इंडियन एक्सप्रेस में आया है। अगेन रशिया यूक्रेन की लड़ाई को ही लेके ये, अ, जो आर्टिकल है उससे ही पर्टिनेंट है। देखिए अब यहाँ पे ना कुछ ये ट्रेंड्स की बात कर रहे हैं, कुछ इमर्जिंग जियोपॉलिटिकल ट्रेंड्स की बात कर रहे हैं कि जैसे मैंने अभी आपको पिछले आर्टिकल में भी बताया, सुहासिनी हैदर के आर्टिकल में भी, कि हर एक लड़ाई के बाद, इस तरह के बहुत बड़े इवेंट के बाद कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे कुछ उन्होंने पाँच बातें, कुछ पाँच नए इमर्जिंग जियोपॉलिटिकल ट्रेंड्स की बात करी है। पहली अगर हम बात करें ग्रेट पावर ट्रायंगल। अब अमेरिका यूनिपोलर मूवमेंट में तो रहा नहीं, ठीक है, यूनिपोलर मूवमेंट तो अमेरिका का दो हज़ार आठ में ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद खत्म हो चुका था, ठीक है। अब हम बात करते हैं अगेन बायपोलैरिटी की, ठीक है। बायपोलैरिटी में अब यानी कि अब यूएस इस बात को एक्नॉलेज कर रहा है कि भी जो अदर पोल है, सिग्निफिकेंट अदर पोल है, वो चाइना है। लेकिन रशिया भी अभी इस टाइम पे एक बहुत एक ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट चल रहा है रशिया, चाइना और अमेरिका के बीच में, जहां पे रशिया और चाइना एक तरफ है, अमेरिका एक तरफ है, ठीक है। तो ये ट्राईपोलर कॉन्टेस्ट हो रहा है, ठीक है। अब देखिए, अब there seems to be a great power, uh, triangle between USA, Russia and China.
जब से जो बाइडन प्रेसिडेंट बने हैं तो लास्ट ईयर जो बाइडन की व्लादिमीर पुतिन के साथ एक मीटिंग हुई थी, जहां पे उसने व्लादिमीर पुतिन को यह कहा था कि भाई देख, अभी इस वक्त हम अपनी लड़ाई झगड़े साइड पर रख देते हैं कि अभी अभी जो मेरा फोकस है वो इंडो पैसिफिक पे रहने वाला है, अभी मैं चाइना के एग्रेशन को कंटेन करना चाहता हूं, अभी मैं यूरोप पे इतना फोकस नहीं करना चाहता हूं, ठीक है। तो भाई भाई बन के इस बात को यहाँ पे रिजॉल्व कर लेते हैं। लेकिन व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि ठीक है, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप जिस मर्जी को कंटेन करिए, आप इंडो पैसिफिक में जाइए, कहीं मर्जी जाइए, अफ्रीका में जाइए, अंटार्कटिका में जाइए, कहीं मर्जी जाइए, लेकिन जो आपने गारंटीज दी हैं कि आप ईस्टवर्ड एक्सपांशन नेटो का नहीं करेंगे, उस गारंटी पे आप उसको अबाइड करिए, ठीक है। अब जो बाइडन ने शायद कहीं ना कहीं व्लादिमीर पुतिन को बहुत अंडर एस्टिमेट किया था, राइट। अब देखिए अब हो क्या रहा है, अब ये हो रहा है कि अब जो बाइडन की अमेरिका की जो एनर्जी है वो इंडो पैसिफिक से इंडो पैसिफिक से ड्रिफ्ट करके कहां पे चली चुकी है, यूरोप पे जा चुकी है, ठीक है। अब ये एक बहुत एक टक्कर की बात आ रही है यहाँ पे तीनों देशों के बीच में यूनिटी। और और इस इस पूरे झगड़े में इस पूरे झगड़े में यह भी देखने को मिल रहा है कि रशिया और चाइना के जो संबंध हैं वो बहुत ज्यादा डीप हो रहे हैं। यूनिटी विद इन द वेस्ट की बात करें ना, <clears throat> ये जो क्राइसिस रशिया और यूक्रेन के बीच में चल रहा है now this has also provided some kind of opportunity to the European Union, to the western powers to reunite once again, ठीक है। हालांकि बहुत सारे डिफरेंसेस हैं जर्मनी, अमेरिका, यूके, इन सब देशों के बीच में, जैसे कि फॉर एग्जांपल जर्मनी के जो नए चांसलर बने हैं ओलाफ स्कॉल्स, अब वो बहुत ज्यादा खुश नहीं थे कि जो बाइडन ने उनके प्रेजेंस में, उनकी मौजूदगी में बात अनाउंस बोली कि भी नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन नहीं रहेगी, नहीं बचेगी अगर रशिया इन्वेड करता है यूक्रेन को। अब ये हमको पता है कि हमारी जो यूरोपियन यूनियन कंट्रीज हैं बहुत हेवीली डिपेंडेंट है रशिया के ऊपर, तो ठीक है कुछ डिफरेंसेस जरूर हैं यूरोपियन यूनियन के देशों में कि हम रशिया के साथ अपना ट्रेड क्यों बंद करें, है ना। देखिए कोई भी कोई भी कंट्री, फ्रांस हो, यूके हो, जर्मनी हो, डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होना चाहती रशिया के साथ इस लड़ाई में, बिकॉज उनकी डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा है रशिया की गैस के ऊपर, रशिया के ऑयल के ऊपर। और अगर दूसरी बात करें, देखिए ये भी कहना क्या सही रहेगा कि जी जिनपिंग और व्लादिमीर व्लादिमीर पुतिन ने कहीं ना कहीं जो बाइडन को बहुत अंडर एस्टिमेट किया था। चलो उन्होंने इस बात का बहुत जश्न मनाया कि भाई अमेरिका ने अपने आप को रिट्रीट कर लिया अफगानिस्तान से, तो चलो अब हमारी बारी है, हम इस वैक्यूम को ऑक्यूपाई करेंगे। लेकिन समहाउ अभी जो क्राइसिस चल रहा है कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं देखिए अभी वेस्टर्न नेशन जो हैं कुछ ज्यादा, देखिए वो यूक्रेन को तो पीछे से तो बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन सामने आके तो कुछ कर नहीं रहे हैं ना। बट नेवरदलेस जो प्रेजेंट क्राइसिस अभी अनफोल्ड हो रहा है, this is showing that coming together of the western powers very quickly, very swiftly. तो नेटो को भी थोड़ा सिनर्जाइज करने की बात की जा रही है। अब डिसिप्लिनिंग ऑफ यूरोप की बात करें, देखिए अभी तक क्या था, देखिए यूरोपियन यूनियन के जो अफेयर्स हैं मोस्टली जर्मनी या फ्रांस लेड है। तो जर्मनी फ्रांस का ये कहना था देख देखो कि देखो जी आपकी अमेरिका की रशिया के साथ बनती है कि बिगड़ती है, हमने देखिए जो काम धंधा है वो तो करते रहना है, हमने ट्रेड करते रहना है, चाइना के साथ भी ट्रेड करना है, रशिया के साथ भी ट्रेड करना है, तो लड़ाई झगड़े में तो हमने नहीं पड़ना, हमने अपनी इकोनॉमीज को और स्ट्रेंथन करना है, इकोनॉमीज को और इंटीग्रेट करना है, ठीक है ना। अब ये जो इल्यूजन था कि भाई जो यूरोपियन यूनियन के जो देश हैं वो ट्रेड करते रहे रशिया और चाइना के साथ, और अगर कोई पंगा पड़ता है यूरोपियन यूनियन में, अगर कोई कोई ऐसी कोई क्राइसिस आता है, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम पड़ती है तो अमेरिका संभाल लेगा because NATO is run by America.
अब ये थिंकिंग थोड़ी चेंज होनी शुरू हो चुकी है, ठीक है। अब जो बाइडन ने बहुत कैटेगोरिकली, देखिए वैसे तो डोनाल्ड ट्रंप ने भी अपने आप को बहुत डिस्टेंस अवे कर लिया था नेटो से, ठीक है। डोनाल्ड ट्रंप कह रहे थे कि ये क्या बात बनी कि जब आपका कोई झगड़ा होता है रशिया के साथ तो आप नेटो को याद करते हैं, अमेरिका को याद करते हैं, वैसे आप इतना सारा ट्रेड करी जा रहे हैं रशिया के साथ, चाइना के साथ, तो अब उनकी अपनी ऑटोनॉमी अगर वो ट्रेड कर भी रहे हैं, ठीक है। अब यहां पे जो बाइडन ने बहुत क्लियरली बोल दिया कि देखिए trade and talks they can not go together. तो जो बाइडन कैटेगोरिकली कह रहे हैं दैट देखो आप जो लोग हो यूरोपियन यूनियन वाली जो कंट्रीज हैं, आप इतने लाखों करोड़ रुपए रशिया को दे रहे हो, उसे ऑयल मंगवा के, नेचुरल गैस मंगवा के, ये सब आपको बंद करना पड़ेगा। तो European Union can not boost Russian revenues on one side while Russia is busy invading a war और एंगेजिंग अ वॉर इन यूक्रेन। ये दोनों बातें साथ के साथ नहीं चल सकती हैं। शिफ्ट इन एशिया की बात करें, देखिए दोस्तों अब ये यूक्रेन पे जो अटैक किया रशिया ने, इसके इसके चलते बहुत सारे कंसर्न्स जापान को, ताइवान को, वियतनाम को होने शुरू हो चुके हैं कि अगर आज रशिया ने ये काम किया है तो क्या कल को चाइना भी इस तरह का अग्रेशन दिखा सकता है। चाइना तो ऑलरेडी बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा अपना नेवल डोमिनेंस और aggression already South China Sea में दिखा रहा है, ऑलरेडी इंडो पैसिफिक रीजन में दिखा रहा है। अब अगर हम जापान की बात करें जो कि इतने सालों से, खास करके हिरोशिमा नागासाकी के बॉम्ब, जो न्यूक्लियर बॉम्ब जब फेंका गया था इन दोनों सिटीज में, उसके बाद जापान बहुत चुप रहा है। जापान की किसी भी किस्म की ऐसी हमने न्यूज नहीं सुनी कि जापान कहीं किसी ग्लोबल स्टेज में अग्रेशन दिखा रहा हो, ठीक है ना। Japan is returning to a hawkish line. हमने अभी पीछे रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट की बात करी थी, which is a military and defence sharing pact between Japan and Australia, कि जापान भी अब थोड़ा कोशिश करना चाहता है कि इंडिपेंडेंटली वो भी कैसे चाइना को कंटेन कर सकता है by forming alliances with like minded countries. तो ये आर ए ए जो एग्रीमेंट है that is between Japan and Australia, ठीक है। अब देखिए जापान ने बहुत कोशिश करी इतने सालों से रशिया को थोड़ा अपने तरफ करने के लिए, रशिया और अपने जापान और रशिया के बीच में जो भी डिफरेंसेस है उसको रिजॉल्व करने के लिए, ताकि जापान की कोशिश थी कि रशिया ज्यादा चाइना के क्लोज ना आए, लेकिन समहाउ अभी के टाइम पे तो रशिया चाइना के बहुत क्लोज है। इस करके अब जापान भी ये कंसिडर कर रहा है, जापान अपनी न्यूक्लियर जो, जो, जो जापान की जो पॉलिसी थी कि भी हम पीस चाहते हैं, अमन शांति चाहते हैं, न्यूक्लियर वॉर्स नहीं चाहते हैं, कि हमने हमारी सोसाइटी ने न्यूक्लियर बॉम्बिंग का इंपैक्ट देखा है बाय हिरोशिमा नागासाकी अटैक्स, तो Japan is also now rethinking its nuclear abstinence, ठीक है। Now, developments in Europe reinforce Japan's determination to strengthen the conventional military capabilities, and Japan will definitely deepen its alliance with America more and more. And what is worrying Japan, Taiwan and Vietnam at the moment is again the same thing, that USA की जो अभी एनर्जी है, यूएसए का जो भी अटेंशन है, वो इस रीजन से ड्रिफ्ट करके यूरोप में जा रहा है। अब एशियन नेशंस की अगर हम बात करें तो एशियन नेशंस भी देखिए बहुत कंफ्लिक्ट में है, they are also torn between USA and China. वो चाइना के साथ भी पंगा नहीं ले सकते हैं और एशियन नेशन जो है यूएसए, यूएसए को भी नाराज नहीं कर सकते हैं। अब एशियन जो कंट्रीज उनको पता है कि जो चाइना का राइज है that is inevitable, China already अपना एग्रेशन बहुत दिखा रहा है, बीजिंग राइज is irreversible, और कहीं ना कहीं जो एशियन नेशंस हैं वो इस बात को भी रिकॉग्नाइज कर रहे हैं कि जो अमेरिका का डिक्लाइन है वो भी बहुत जल्दी होने वाला है। तो इस सिचुएशन में हमको अपनी इंडिपेंडेंट एक सिक्योरिटी पॉलिसी बनानी बहुत जरूरी है। इस बात की बातें अब साउथ ईस्ट एशियन नेशंस भी कर रही हैं।
तो अंत में कंक्लूजन का निकलता है जो कि पांचवा डायमेंशन है जो सी राजा मोहन ने बोला है वो इंडिया के लिए। This is the first major conflict amongst the great powers in the twenty first century. इसके लिए इसके, इसके चलते इंडिया के सामने बहुत सारे चैलेंजेस आए हैं। अब ये इंडिया के जो चैलेंजेस आए हैं इसको लेकर अगले एडिटोरियल में भी बात करेंगे, बट बहुत ब्रीफली जो यहाँ पे बात करी गई है, हमारे बहुत पुराने संबंध है रशिया के साथ, हम इतना सारा डिफेंस का सामान रशिया से इंपोर्ट करते हैं। ये मौका है, देखिए this is an opportunity for Delhi कि कैसे दिल्ली, कैसे इंडिया ग्लोबल स्टेज पे, ग्लोबल, अ, फोरम्स पे अपना जो स्टेचर है वो और इंक्रीज कर सकता है। और कैसे अब ये टाइम है जो हम आत्मनिर्भरता की बात करते हैं, हम डिफेंस इंडिजनाइज, डिफेंस मॉडर्नाइजेशन की बात करते हैं, डिफेंस इंडिजनाइजेशन की बात करते हैं, कैसे उस डिफेंस कैपेसिटीज को हम इंक्रीज कर सकते हैं ताकि कल को हमको ये अपना एक मजब-, जो आज के टाइम पे हमको ये जो मजबूरी हमारी बनी हुई है, जो हमारी वल्नरेबिलिटी बनी हुई है कि हम रशिया को नाराज नहीं कर सकते हैं, इतना सारा वहां से हम डिफेंस का सामान मंगवाते हैं, तो कल को हमारा स्टेचर इतना राइज करे कि हम सेल्फ सफिशिएंट हैं अपने डिफेंस रिक्वायरमेंट्स के लिए, ताकि कल को अगर कोई, कोई भी कंट्री जिसके साथ इंडिया के संबंध अच्छे भी हैं, कुछ अगर गलत काम कर भी रहा है, अग्रेशन दिखा भी रहा है, तो हम, तो हम बहुत ब्रेवली, बहुत बोल्डली स्टैंड ले सकते हैं against that nation, not being dependent on that nation कि हम वहां से डिफेंस का सामान बहुत ज्यादा मंगवाते हैं। अगला आर्टिकल, अ, ये हिंदू में आया है, ये लास्ट एडिटोरियल रहेगा आज का, the war's cold facts and what India needs to glean. अब देखिए अगेन यूक्रेन रशिया की लड़ाई की बात हो रही है। अब इसके लिए अब देखिए, अब यहां पे पहली बात समझने को यह है कि यूक्रेन अभी अकेला है, ठीक है। देखिए अब देखिए ये तो अब देखिए ये जो एक मिथ था, देखिए तो सामने मिथ हो गया ना, वहम ही हो गया कि भी अमेरिका यूक्रेन की हेल्प करेगा। देखिए लड़ाई से पहले तो बहुत सारी बात जो बाइडन भी कह रहे थे कि जी हमारी ओपन डोर पॉलिसी है, कोई भी नेटो को ज्वाइन कर सकता है। अब क्या हुआ, तो ये तो वहम दूर हो गया। तो यूक्रेन को अपने कंधे अपने आप ही मजबूत करने पड़ेंगे, अपनी बाजुओं को और तगड़ा करना पड़ेगा और स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, कोई और यूक्रेन की मदद नहीं करेगा। तो आज के टाइम पे देखिए कोई भी देश को, कोई भी देश को अपने वाइटल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है ना, तो उसको खुद अपने आप को ही सफिशिएंट बनाना पड़ेगा। वो एक देश अपने आप ही कर सकता है, उसके लिए हार्ड पावर बहुत जरूरी है, सॉफ्ट पावर पर रिलाई नहीं किया जा सकता। इस आर्टिकल में यह बात करी गई है कि कैसे हम, अगर इंडिया की बात करें, हमारी डिपेंडेंसी हमारी सॉफ्ट पावर के ऊपर ज्यादा रही है, चाहे क्रिकेट है, चाहे बॉलीवुड है, चाहे योगा है, ये ठीक है, ये सब रहे, लेकिन हार्ड पावर के ऊपर भी रिलायंस बनाना बहुत जरूरी है। ये क्राइसिस हमको दिखा रहा है कि यूक्रेन आज के टाइम पे अकेला है। बहुत बड़ी-बड़ी बातें कही गई थी, आज कहां पे है यूएन, कहां पे है यूएनएससी, कहां पे है अमेरिका, कहां पे है, कोई सपोर्ट कर रहा है? ठीक है, अब वो दोस्ती यारी कहां पे गई? ठीक है, अब ये जो क्राइसिस यूक्रेन में चल रहा है, यूक्रेन अभी अकेला लड़ रहा है, यूक्रेनियन सिटीजन्स अकेले लड़ रहे हैं, ठीक है, जितने मर्जी आप सैंक्शंस रशिया के ऊपर लगा दो, लेकिन कितने सारे लाखों करोड़ों लोग मारे जा रहे हैं यूक्रेन में, कितने सारे लोग अपने घर छोड़ के भाग रहे हैं। अब यहां पे सबक देखने को, कुछ सीखने को मिलेगा जापान को भी, साउथ कोरिया को भी और ताइवान को भी, because देखिए ये जो देश हैं ये भी अमेरिका के अलाइज हैं। कल को चाइना यहां पे अग्रेशन दिखाने की कोशिश करे, चाइना यहां पे, देखिए चाइना की तो आदत है साउथ चाइना सी में अग्रेशन दिखाने का, ठीक है, तो कल को, अ, चाइना बोले कि मैं ताइवान को हड़पना चाहता हूं, वियतनाम को हड़पना चाहता हूं, वहां पे इन्वेड करना चाहता हूं, तो ये कंट्रीज क्या करेंगी? Will they be waiting for America's help? और इनको अपने आप अपनी कैपेसिटीज, अपनी डिफेंस कैपेसिटीज को स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया की भी बहुत लड़ाइयां हुई हैं पाकिस्तान के साथ। अगर हम 1962 की लड़ाई की बात करें, चलो इंडिया की, हमारी इंडिया चाइना की लड़ाई 1962 में हुई थी, तो उस टाइम पे देखिए रशिया तो हमारा बहुत पुराना फ्रेंड है, उस टाइम पे लेकिन हमको रशिया से हेल्प नहीं मिली थी। चलो हम नॉन अलाइन्ड मूवमेंट हम फॉलो करते थे, नॉन अलाइन्ड पॉलिसी थी हमारी नेहरू जी की, तो उसके चलते जब हमको जरूरत पड़ती थी हम कभी अमेरिका से हेल्प मांगते थे, कभी जरूरत पड़ती थी तो कभी रशिया से हेल्प मांगते थे। लेकिन उस लड़ाई में रशिया ने हमारी हेल्प नहीं करी थी, उल्टा हमारी हेल्प अमेरिका ने करी थी। 1965 की लड़ाई में that was one of the redemptions as India rearmed itself in a big way. और उसके बाद देखने को मिलता है कि 1965 में, 1971 में हमारी रशिया के साथ दोस्ती बहुत गहरी होती है। तो 1971 में, uh, you know that was one of the factors के इंडिया और सोवियत की जो ट्रीटी थी, जो ट्रीटी साइन करी गई थी between India and Soviet Union, जिसके चलते हमारी डिफेंस कैपेसिटीज को स्ट्रेंथन किया गया and we were successful in winning the war against Pakistan and liberating Bangladesh. तो दैट शोज कि ठीक है, जब हमको, जब ठीक है, मतलब हमारी जब हमको जरूरत पड़ी है तो रशिया ने हमारी हेल्प करी है, लेकिन नॉट ऑलवेज, नॉट ऑलवेज 1962 में नहीं करी थी, ठीक है। अब 1974 में again the credit goes to Indian leadership, उस टाइम पे इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर थे, for demonstrating India scientific capability, जो पोखरण 1 न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था। उसी तरह से credit goes to the leadership in 1998, Atal Bihari Vajpayee prime minister थे, जब पोखरण 2 का न्यूक्लियर टेस्ट किया गया था। तो ये एक बात करनी बहुत जरूरी है, हम ज्यादा समय के लिए किसी भी देश के ऊपर रिलाई नहीं कर सकते। हमको अपनी आर्मी को, अपनी एयरफोर्स को, अपनी नेवी को, अपनी पुलिस को स्ट्रेंथन करना पड़ेगा बेटर हथियारों के साथ, ठीक है। देखिए हमारे इंटरनल चैलेंजेस हैं, एक्सटर्नल सिक्योरिटी चैलेंजेस भी हैं, तो हम ज्यादा समय के लिए किसी भी देश के ऊपर डिपेंडेंट नहीं हो सकते हैं। जिस नेबरहुड में हम रहते हैं वो न्यूक्लियर आर्म्ड हैं, दोनों चाइना भी और पाकिस्तान भी। तो इस तरह की सिचुएशन में जो एटॉमिक वेपन है, न्यूक्लियर वेपन है, वो एक डेटरेंस की तरह काम आता है। यानी कि देखिए जो न्यूक्लियर वेपन्स है वो अगेन कन्वेंशनल वॉरफेयर में नहीं आता, वो नॉन कन्वेंशनल वॉरफेयर में आ जाता है। तो न्यूक्लियर वेपन्स को हम ये नहीं कह रहे कि दिवाली के पटाखों की तरह, फुलझड़ी की तरह कि हम कभी भी चला लेंगे। हमने ये बात बहुत क्लियर करी है that we are a nuclear power but that is a deterrence कि भाई कल को पाकिस्तान या चाइना अगर हम पे न्यूक्लियर अटैक करते हैं तो हमारे में कैपेसिटी है कि हम भी रिटेलिएट बैक कर सकते हैं। तो डेटरेंस के मामले में न्यूक्लियर वेपन्स होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो हमने भी अपने सबक सीखे हैं, इतनी लड़ाइयाँ हमारी हुई हैं चाइना के साथ, पाकिस्तान के साथ, तो हमने भी अपने सबक सीखे हैं कि भाई कोई नहीं आता हेल्प करने के लिए, खुद ही करना पड़ता है, खुद ही अपने कंधे मजबूत करने पड़ते हैं। Now what it truly means to have strategic autonomy. तो दोस्तों यहां पे अगेन ये बात करी जा रही है, स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी जो है वो आपकी हार्ड पावर से आती है, आपकी self sufficiency in defence manufacturing और आर एंड डी से आती है, ठीक है। तो अगर आपकी जो कन्वेंशनल कैपेसिटी है, जो आपकी डिफेंस कैपेसिटी अगर वो स्ट्रेंथन होगी तो शायद लड़ाई की नौबत भी ना आए, right. A nation standing in the pecking order is based, uh, a nation standing in the pecking order only based on the soft power is very short lived. तो अगेन सॉफ्ट पावर में चाहे आप कल्चर की बात करें, चाहे आप रिलीजन की बात करें, चाहे आप लैंग्वेजेस की बात करें, बॉलीवुड की बात करें, क्रिकेट की बात करें, योगा की बात करें, ये सब बहुत शॉर्ट लिव्ड है। लॉन्ग टर्म के लिए हमको अपनी हार्ड पावर को इंक्रीज करना बहुत जरूरी है। आज हम यूक्रेन का एग्जांपल देख रहे हैं कि यूक्रेन कितना डिपेंडेंट हो चुका है, कितना वल्नरेबल हो चुका है, राइट। तो जिस हम नेबरहुड में हम रहते हैं, हमारी भी लड़ाइयां बहुत हैं, हमारे भी इश्यूज बहुत हैं, तो इस करके हमको अपने आप को बहुत स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। हमारी जो डिपेंडेंसी है रशिया के ऊपर या अमेरिका के ऊपर या इसराइल के ऊपर, उसको कम करना पड़ेगा। तो बहुत सही मौका है जो हम आत्मनिर्भरता की बात करते हैं कि कैसे हम अपनी डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन क्या बनता है? Ukraine proves that hard power dictates terms in geopolitics. Critically evaluate करिए स्टेटमेंट को 250 शब्दों में।
चलिए चलिए, सो दोस्तों आज के लिए थी ये तीन एडिटोरियल्स। बाकी दोस्तों मिलेंगे कल और चर्चा के साथ और एडिटोरियल्स के साथ। तो आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। अगर आपको समय लगता है तो जरूर कमेंट सेक्शन में इनमें से कोई भी एक आंसर आप जरूर कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much, जय हिंद।